आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel StarEducationbySunilSir में। लेके हाजिर हूं आपके आगे चैप्टर 6 Geography का क्लास 6 का ये एक छठा चैप्टर है। इससे पहले हम लोग 5 चैप्टर पढ़ चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखे उन्हें तो प्लीज़ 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 उन्हें पहले देखिएगा। उसका रीज़न भी है क्योंकि ये लयबद्ध तरीके से देखने से आपको ये चीज़ें जल्दी समझ आएंगी। इसी वजह से मैंने बीच में ये सब्जेक्ट स्किप नहीं किया क्योंकि एक टॉपिक की आपकी लय बन चुकी है और ये लय तोड़ना गलत बात है। और बहुत आसान चैप्टर है, आसान के साथ साथ ये चैप्टर जो है आपको बहुत कुछ सिखा के जाएगा। चौंकाने वाली बात यह है कि केवल छठी क्लास के चैप्टर के अंदर से ही वो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पढ़े हैं इस चैप्टर के अंदर जो ias और बाकी डिफरेंट गवर्नमेंट एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं। छोटा ही चैप्टर है, कोई बहुत ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, आसान सा ही है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना वक्त गवाए। सबसे पहले हमें ये देखना है, इसके अंदर सबसे पहला कंसेप्ट ये है कि देखिएगा हमारी अर्थ है, हमने लास्ट चैप्टर के अंदर, उससे लास्ट चैप्टर के अंदर अर्थ को बाहर से देख लिया था कि अर्थ के ऊपर जो है कितना परसेंट पानी है, कितने परसेंट पे ज़मीन है या कितने पहाड़ हैं, और के अलावा हमने कुछ पर्वत श्रृंखलाओं के बारे में भी वैसे नाम ही जाना था, उनका डिटेल इस चैप्टर में जानना है हमें। देखिएगा हमारी पूरी पृथ्वी है, उसका जो सतह है वो सारी जगह एक समान है नहीं। The surface of earth is not the same everywhere, क्योंकि ये कहीं कहीं पे उबड़ खाबड़ है, किसी जगह पे तो ये इरेगुलर है, कहीं जगह पे ऊंची है, कहीं जगह पे नीची है। तो इस पे एक इनफाइनाइट वैरायटी पाई जाती है, अनंत प्रकार की इसके ऊपर वैरायटी है। आप देखिएगा इस डायग्राम के अंदर देखिएगा, ये है हमारी अर्थ और इस अर्थ के ऊपर जो है ये टेढ़ी मेढ़े ऊपर नीचे उबड़ खाबड़, कहीं पे आपकी जो है पहाड़ है, कहीं के ऊपर जो है वो नॉर्मल पठार है, कहीं पे आपका मैदान आ गया है। इस तरीके से आप समझ लीजिएगा कि आप चले तो ये बीच में पहाड़ आ गया, थोड़ी दूर आगे चले तो हो सकता है ये पठार आ गया आगे, थोड़ी दूर आगे चले तो ये ज़मीन आ गई, आगे चले तो आपका समुद्र आ गया। इस टाइप से उबड़ खाबड़ है। ये इनफाइनाइट शेप है, ऐसा गिनती नहीं है कि इतनी जगह पे इतनी है, इतनी जगह पे ये है, ऐसा कुछ नहीं है। ये इनफाइनाइट शेप है बेसिकली। अच्छा, अब पृथ्वी का स्थल रूप जो है ये सारा टेढ़ा मेढ़ा बना कैसे? सबसे पहला सवाल तो मन में यही आता है कि ये जो इरेगुलर शेप बनी है अर्थ की, उनका रीजन क्या है। तो उनका इरेगुलर शेप बनने का मेनली दो रीजन है। पहला है आंतरिक प्रक्रिया, यानी कि इंटरनल चेंज हुए हैं इसके अंदर, और दूसरा है बाह्य प्रक्रिया, यानी कि एक्सटर्नल जो चेंजेस हुए हैं वो। इन दोनों के कारणों के कारण ही जो है ये चेंज हुई है हमारी अर्थ, और इस पे ये इनफाइनाइट शेप जो है बन के आ चुकी है। उससे पहले मैं आपको दो चीजें और समझा देता हूं, एक इरोजन और एक डिपोजिशन, यानी कि एक अपरदन की प्रक्रिया और एक निक्षेपण की प्रक्रिया। थोड़ा सा आप इस डायग्राम का रुख करिएगा, ठीक है। मान लेते हैं कोई बहुत बड़ा पहाड़ है, ठीक है, ये बहुत बड़ा पहाड़ है और हवा चली या पानी या बारिश या मान लेते हैं बर्फ, इन दोनों तीनों के अंदर से ही माँ एक आप एग्जाम्पल से समझ के चलिएगा, बहुत तेज हवा चली, आंधी चली, उस वजह से जो है इस पहाड़ के छोटे छोटे टुकड़े हो गए, ठीक है। मतलब बहुत तेज हवाएं चलती है तो आप सभी को पता है कि कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत टुकड़ा तो टूटेगा ही। ऐसे ऐसा कोई ये नहीं है कि एक बार आंधी आने से हुआ, ये हजारों लाखों सालों की प्रक्रिया होती है, ठीक है। तो थोड़ी बहुत ऐसे टुकड़ों में टूटे और उसके बाद में फिर जो है आगे वर्षा द्वारा या जल द्वारा या फिर हवा द्वारा फिर ये और छोटे हुए, फिर ये और छोटे हुए, उसके बाद ये फिर और छोटे हुए, फिर ये और छोटे हुए और फाइनली ये मिट्टी तक ही बन गए। तो ये बेसिकली तीन टाइप की प्रोसेस है। जो पहली प्रोसेस है जब पहाड़ से हवा टकराई और जो बड़े पत्थरों से छोटा पत्थर टूटा, उसको हम लोगों ने वेदरिंग के नाम से जान दिया, जो कि हवा से या वर्षा से या बर्फ से, इन तीनों की वजह से चट्टानें टूट गई। अब जो वेदरिंग हुई है उसके बाद में फिर और छोटे टुकड़े हुए हैं, उसको उसी को हम लोग इरोजन के नाम से जानते हैं, जिसको हम लोग हिंदी में अपरदन भी कहते हैं। और फिर उसके बाद में और छोटा टुकड़ा हुआ या मिट्टी के रूप में ही मिल गया, या यूं मान लीजिएगा पानी के सतह तक ही आ चुका या स्थल भूमि तक आ चुका, उसको ही हम लोग निक्षेपण यानी कि डिपोजिशन का नाम जानते हैं। अपरदन देख लीजिएगा आप लोग, मिट्टी का कटाव कुछ इस टाइप का होता है, ठीक है। जब बारिश वगैरह आती है तो मिट्टी का कटाव होके जो है स्थल भूमि के अंदर या आप कहिएगा जल के साथ जो है ये मिल जाता है। तो ओवरऑल यहाँ तक हमें ये सीखने को मिला है कि हमारी जो अर्थ है उसका इर्रेगुलर शेप है, यानी कि उबड़ खाबड़ है, और ये शेप इनफाइनाइट है, कोई एक दो तीन चार पांच तो है नहीं। इनका चेंज होने का मेन दो कारण है, एक इंटरनल फोर्सेस और एक है एक्सटर्नल फोर्सेस। एक इसके आंतरिक प्रक्रिया होती है और एक इसकी बाह्य प्रक्रिया होती है, और उनमें भी ये दो चीजें मदद करती है। एक तो होता है अपरदन होता है, एक निक्षेपण होता है, डिपोजिशन होता है, और एक इरोजन होता है। मिट्टी का मतलब बड़ा सा पहाड़ होता है, उसका टूट जाना किसी हवा से, पानी से या वर्षा, हिम नदी से, बर्फ से, इन किसी वजह से भी टूटेगा, बड़ा पहाड़ टूटेगा, छोटा टुकड़ा और छोटा और छोटा, इसी प्रोसेस से है जो ये सारी शेप जो है वो हजारों लाखों सालों के बाद में चेंज होती रहती है। अब जो ये लैंडफॉर्म्स है ये दो प्रोसेस के कारण बनते हैं मेनली, मैंने आपको बताया, एक तो इंटरनल प्रोसेस के कारण जिसको हम लोग आंतरिक प्रक्रिया कहते हैं, एक होती है एक्सटर्नल प्रोसेस, एक को हम लोग बाह्य प्रक्रिया कहते हैं। अब ये इंटरनल प्रोसेस है, इससे अगली क्लास में हम लोग इसको ज़्यादा डिटेल से समझेंगे। जब सातवीं क्लास पढ़ रहे होंगे हम लोग तो इसके बारे में ज़्यादा डिटेल से है कि पृथ्वी के अंदर का मेघमा वगैरह जो है, बेसिकली होता क्या है कि हमारी अर्थ के अंदर सारा साइकिल जो है चलता रहता है, कुछ ना कुछ फोर्सेस, मेघमा, वेव्स जो चलती ही रहती है। इनके बारे में ज़्यादा डिटेल हम लोग अगली क्लास में समझेंगे। इस क्लास में हमें समझना है कि एक्सटर्नल फोर्सेस जो है, एक्सटर्नल प्रोसेस जो है, बाह्य प्रक्रिया है, उनके अंदर क्या होता है। अब इस बाह्य प्रक्रिया के कारण ही ये पहाड़ बनते हैं, पठार बनते हैं, मैदान होता है। तो इसी के बारे में हमें इस लेक्चर सीरीज के अंदर जानना है, ठीक है।
तो इंटरनल तो मैंने आपको बता दिया कि अर्थ के अंदर कुछ ना कुछ वेव चलती रहती है, उसी को ही हम लोग इंटरनल बोलते हैं। और एक्सटर्नल जो होती है, बाहर की कोई भी जो है वेव चल रही है या कोई मृदा अपरदन वगैरह हो रहा है, इरोजन हो रहा है, डिपोजिशन हो रहा है, ये सारी सारी एक्सटर्नल प्रोसेस कहलाती है हमारी। अब ये जो प्रोसेस है ये सारी की सारी किस वजह से होती है? ये बहते पानी की वजह से हो सकती है, बर्फ की वजह से हो सकती है और हवा की वजह से हो सकती है। ये तो मैंने आपको अभी बता ही दिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां से स्टार्ट होता है हमारे ये चैप्टर, जिसको हम लोग माउंटेन या पर्वत के नाम से जानते हैं। क्या होते हैं माउंटेन और क्या होते हैं पर्वत? देखिएगा, जमीन से ऊपर उठा हुआ भाग, और ये बेसिकली एक उबड़ खाबड़ भाग होगा, कोई एक पर्टिकुलर एक ही शेप नहीं होगी, ठीक है, उसी को ही हम लोग पहाड़ कहेंगे। एक पर्वत पृथ्वी की सतह का कोई भी प्राकृतिक उन्नयन है, ठीक है, यानी कि अर्थ के नेचुरल, अर्थ के सरफेस से एक नेचुरल एलिवेशन जो होता है उसी को ही हम लोग पर्वत या माउंटेन कहेंगे। Because of harsh climate less people live in the mountain areas. आपको ये भी पता है कि जब पहाड़ बना है तो यहाँ पे जो क्लाइमेट है यानी कि यहाँ का पर्यावरण है वो बहुत ही ज़्यादा कठोर होगा। कब बहुत ज़्यादा ठंड हो सकती है यहाँ पे, ठीक है, बहुत ज़्यादा ठंड, माइनस में टेम्परेचर होता है, तो इतना क्लाइमेट चेंज की वजह से यहाँ पे लोग रहते बहुत कम है। आप एग्जाम्पल से देख लीजिएगा, हमारा जे एंड के है, अब वो क्षेत्रफल की दृष्टि से तो भारत में छठे स्थान पे आता है, लेकिन वहाँ पे जनसंख्या की तो पूरे भारत की एक परसेंट या एक परसेंट से भी थोड़ी बहुत कम ही रहती है, क्योंकि यहाँ का क्लाइमेट जो है वो बड़ा हार्श होता है। पहाड़ जो है ये इरेगुलर शेप के हैं ही। अच्छा, इनकी ढलानें जो होती है वो बड़ी एकदम से जो है इस तरीके से ये है पहाड़ और एक ये ढलान होगी, एकदम बिल्कुल सीधी सपाट ढलान है। इस वजह से यहाँ पे खेती करना पॉसिबल नहीं है, मतलब आप यूं कहिएगा फ्रिक्वेंटली खेती नहीं हो सकती है। यहाँ पे सीढ़ीनुमा खेत है, लाइक यहाँ पे जैसे आसाम के अंदर होता है, आसाम के अंदर चाय वगैरह उगाई जाती है, या और बहुत सारे एरिया में जैसे गेहूँ वगैरह चावल वगैरह भी उगाए जाते हैं, लेकिन सीढ़ीनुमा खेतों को बना के उनके अंदर काफ़ी सारी मेहनत के बाद में खेती की जा सकती है। फ्रिक्वेंटली खेती नहीं होती, यहाँ की मिट्टी भी इतनी उपजाऊ नहीं होती है। हाँ, यहाँ पे फलों की खेती की जाती है जनरली, और खाद्यान्न फसलों की खेती ना के बराबर ही होती है। माउंटेन्स में have a small summit and broad base. पहाड़ जो होता है उसका शिखर जो होता है वो तो छोटा सा होता है, लेकिन उनका बेस जो होता है, आधार होता है, वो बहुत बड़ा होता है। ये इस तरीके से आपको शेप तो याद है ही है। अच्छा, कुछ पहाड़ जो आप नहीं देख सकते वो समुद्र के नीचे भी। अच्छा, ये तो मजे की बात है कि पहाड़ हम लोग ऊपर ही देखते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी पहाड़ जो समुद्र के नीचे भी होते हैं, उसका एक एग्जाम्पल है मोनाकी पर्वत है, और जो ये है 10,205 मीटर का है। ये हवाई द्वीप प्रशांत महासागर के अंदर स्थित है, तो आप इसको थोड़ा सा याद कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी है।
इतनी बात आपको समझ आई। आगे बढ़ते हैं तो माउंटेन्स में भी arranged in the line known as range. जो पर्वत होते हैं वो एक ही लाइन के अंदर जुड़े हुए हो सकते हैं और उनको हम लोग पर्वत श्रृंखलाओं की रेंज के नाम से जानते हैं। ये इस तरीके से कई सारे पर्वत, कई सारे पहाड़ एक साथ होंगे, उनको हम लोग रेंज कहेंगे। ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई एक दो किलोमीटर हो, ये हजारों किलोमीटर भी हो सकता है, बहुत बड़ा ये एरिया हो सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप हिमालय पर्वत का एरिया ले लीजिएगा, ये हिमालय बहुत लंबी एक रेंज है हमारे, और आल्पस एक रेंज ले लीजिएगा, ठीक है, और यूरोप की एंडीज ले लीजिएगा आप लोग, ठीक है। ये सारी की सारी पर्वत श्रृंखलाएं हैं और ये बहुत लंबी लंबी जो है वो सीरीज हैं, ठीक है। तो आप ये भी याद कर लीजिएगा, हिमालय, आल्पस और एंडीज पर्वत जो हैं इसके उदाहरण हैं। सीरीज के एग्जाम्पल पूछे आपसे तो आप ये बताएंगे। अगला एक इसी में ही कंसेप्ट है ग्लेशियर का, जिसको हम लोग हिमनद के नाम से जानते हैं। ग्लेशियर जब भी नाम आता है तो आपका याद आता है मन में सियाचिन ग्लेशियर। एक यूं मान लीजिएगा बर्फ की जमी हुई नदी ही कह दीजिएगा ग्लेशियर होता है, ठीक है। और वहां पे परमानेंट टाइप से जो है वो बर्फ रहती ही रहती है। ये इस टाइप से आप फोटो में देख रहे होंगे, ये परमानेंट जो है यहाँ पे बर्फ रहती है। लेकिन हाँ, कभी-कभी ग्लोबल वार्मिंग के कारण या टेम्परेचर अप एंड डाउन की वजह से जो है ये बह रहती है, इसी की वजह से नदियों में पानी आता रहता है। हजारों टन बर्फ जो है, लाखों करोड़ों टन बर्फ जो है या पानी जो है इस ग्लेशियर के रूप में जमा पड़ा है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण या टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ता है तो इनका पानी नदियों में आता है, जिसे हम लोग बांध वगैरह बनाते हैं। खैर टेम्परेचर बढ़ना जरूरी भी है क्योंकि उस वजह से नदियों में पानी आता है, लेकिन बहुत ज़्यादा अगर किसी दिन बढ़ गया तो फिर समझिएगा चैप्टर ही खत्म हो जाना है हमारा। थ्री टाइप्स ऑफ माउंटेन्स, पहाड़ जो होते हैं ये तीन टाइप के होते हैं। इनमें पहला है फोल्ड माउंटेन्स जिसको हम लोग वलित पर्वत कहते हैं, दूसरा है ब्लॉक माउंटेन जिसको हम लोग ब्रॉन्ज पर्वत कहते हैं, तीसरा है हमारा वॉल्केनिक माउंटेन जिसको ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं। अब ये तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो कंसेप्ट है आप इसे प्लीज थोड़ा ध्यान से समझिएगा, यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ठीक है। फोल्ड माउंटेन, अब पहला तो आपको ये समझा देता हूं कि फोल्ड माउंटेन का मतलब क्या होता है। फोल्ड माउंटेन का मतलब ये होता है कि एक हमारे हाथ में कागज हो, हमारी NCERT के अंदर बेसिकली यही एग्जांपल दे रखा है, एक हमारे हाथ में कागज हो और कागज को अगर आप दोनों तरी, दोनों सिरों से पकड़ के और दबाएंगे तो बीच में से ऊंचा उठ जाएगा और एक ऐसी इस टाइप की जो है उसकी शेप सी बन जाएगी। यही है आपका बेसिकली फोल्ड माउंटेड जिसको वलित पर्वत कहते हैं। आप देख पा रहे होंगे एक हिस्सा ये है पृथ्वी के अंदर जो है इंटरनल फोर्सेस की वजह से एक फोर्स इस साइड लगा, एक फोर्स इस साइड लगा और पर्टिकुलर फोर्स लगने की वजह से ये बीच वाला हिस्सा जो है ये उठ गया। इसी को ही हम लोग फोल्ड माउंटेड कहते हैं, फोल्ड माउंटेन या इसे वलित पर्वत कहते हैं। एक प्लेट का मूवमेंट इधर हुआ, एक प्लेट का मूवमेंट इधर हुआ और ये वाला हिस्सा उठ गया और ये बेसिकली उठ के इतना ऊंचा इस टाइप से हो गया। और इसी को ही हम लोग जो है वो पहाड़ के नाम से जानते हैं या वलित पर्वत के नाम से जानते हैं। इसका ये एक्चुअल शेप इस टाइप का आएगा।
फोल्ड माउंटेन जो वलित पर्वत है, इसमें एग्जाम्पल है आपका हिमालय पर्वत। हिमालय पर्वत है वो एक फोल्ड माउंटेन का एग्जाम्पल है और एक आल्पस है। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दोनों के दोनों जो है वो यंग फोल्ड माउंटेन्स कहलाते हैं। ये एग्जाम में बहुत बार आया है। अगर आपसे पूछा जाए कि हिमालय माउंटेन्स एंड आल्पस जो है वो फोल्ड माउंटेन तो है, लेकिन कौन से फोल्ड माउंटेन है, वो यंग फोल्ड माउंटेन्स है। और एक अरावली है, ये भी एक फोल्ड माउंटेन है, लेकिन ये oldest fold mountain system in the world, पूरी दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है अरावली। और ये है पुरानी, है तो फोल्ड लेकिन है ये पुरानी। तो दो क्वेश्चन यहां से आपको बन जाएंगे कि जो यंग फोल्ड माउंटेन्स है वो कौन से है, हिमालय पर्वत और आल्पस है, और पुरानी फोल्ड माउंटेन सीरीज कौन सी है, वो है अरावली। ठीक है, ये अरावली है, लेकिन अरावली जो है वो समय के साथ में इतनी ऊंची नहीं रही है, वही अपरदन के कारण या मिट्टी वगैरह का कटाव की वजह से जो है धीरे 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 कट के जो है छोटी रह चुकी है। तो कटाव की प्रक्रिया के कारण इसकी सीमा छोटी हो चुकी है और ये हजारों लाखों सालों के बाद में चेंज होती ही रहती है। उत्तरी अमेरिका में आल्पेशियन और रूस में यूराल जो है वो ऐसे ऐसे हवाओं के काट कटने की वजह से गोल भी हो चुके हैं। जैसे ये यूराल पर्वत है, ठीक है, जैसे जैसे हवाएं आती रही ये थोड़े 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 गोल होते गए। तो ये ऐसा नहीं कोई पाँच दस सालों की प्रोसेस होती है, हजारों सालों के बाद में इनके अंदर जो है ये चेंज देखने को मिलता है। तो ये तो हुआ हमारा फोल्ड माउंटेन्स। फोल्ड माउंटेन में आपको इतना ही याद रखना है कि नए कौन सा है, हिमालय है और आल्पस, हिमालय है और आल्पस है। और जो पुराना है, पुराना कौन सा बताया है मैंने आपको, पुराना अरावली बताई है। ये दो याद कर लीजिएगा आप लोग, और यूराल याद कर लीजिएगा, ये भी अरावली जैसा ही है और पुराना है, कट के छोटा हुआ है ये भी। ब्लॉक माउंटेन, ब्लॉक माउंटेन को हिंदी में भी ब्लॉक माउंटेन भी कहते हैं हम लोग, या इसका भ्रंश पर्वत के नाम से भी जानते हैं। भ्रंश घाटी आपने कभी वर्ड सुना होगा। अब ब्लॉक माउंटेन कैसे बनते हैं इसको समझिएगा आप लोग। मान लेते हैं कि एक हमारे पास में ये ब्लॉक है, एक ब्लॉक ये है और एक ब्लॉक ये है, ये तीन ब्लॉक है। इन तीन ब्लॉक का नाम आप रख लेते हैं, इसका नाम एक रख दिया, इसका नाम दो रख दिया और इसका नाम हमने तीन रख दिया। अब किसी भी एक्सटर्नल फोर्स की वजह से या किसी भी इंटरनल फोर्स की वजह से अर्थ के अंदर कोई भी चेंजेस आने की वजह से हुआ यूं कि ये एक नंबर ब्लॉक तो रहा, दो नंबर ब्लॉक जो थोड़ा खिसक गया और तीन नंबर ब्लॉक भी अपनी उसी जगह पे रहा। ये एक है, ये दो है और ये तीन है, ठीक है। अब ये बीच वाला ब्लॉक थोड़ा धंस गया, नीचे खिसक गया, इसी को ही हम लोग ब्लॉक माउंटेन का नाम देते हैं। ये कुछ ऐसे ही होते हैं, दो पहाड़ होंगे, उनके बीच में एक घाटी सी बनी होगी, इसी सीरीज को हम लोग ब्लॉक माउंटेन कहते हैं। आप ये देखिएगा एक्चुअल डायग्राम, एक ऊंचा उठा हुआ हिस्सा होगा, एक नीचा होगा। जो ऊंचा उठा हुआ हिस्सा होता है इसको हम लोग होस्ट के नाम से जानते हैं, जो नीचे दबा हुआ हिस्सा होता है उसको ग्रेबन के नाम से हम लोग पुकारते हैं। हालांकि इनको हिंदी में उत्खंड कहते हैं होर्स्ट को, और ग्रेबन को जो है वो द्रोणिका के नाम से जानते हैं। लेकिन ये द्रोणिका जो है आप लोग उत्खंड याद मत ही करिएगा चाहें, क्योंकि एग्जाम में मैंने बहुत कम देखे हैं। इनको होर्स्ट लिखा होगा तो ऐसे हिंदी में भी होर्स्ट ऐसे ही लिख देंगे वो, तो होर्स्ट और ग्रेबन ही याद रखिएगा। ऊपर वाला हिस्सा होर्स्ट होगा, नीचे वाला ग्रेबन होगा।
आपको मैं इसका बेस्ट एग्जांपल बताता हूं। हमारे इंडिया में मध्य प्रदेश में ना एक सतपुड़ा की पहाड़ी और एक अराव, एक सतपुड़ा है और एक अमरकंटक है। आपने दो पहाड़ियां सुनी होगी और इन सतपुड़ा और अमरकंटक के बीच में से जो है वो नर्मदा भ्रंश घाटी कहलाती है। यहाँ से ही नर्मदा नदियां निकलती है, फिर ताप्ती निकलती है इस साइड से। तो कभी ऐसा रहा होगा कि ये दोनों इक्वल ही रही होंगी, लेकिन इंटरनल एक्सटर्नल फोर्स की वजह से जो है इनके बीच में ये घाटी बन गई, भ्रंश घाटी बन गई। ठीक है, तो इसका लाइव एग्जांपल देख लीजिए, कुछ इस टाइप की होती है। एक पहाड़ ऐसे उठ गया, एक पहाड़ ऐसे उठ गया, बीच के अंदर जो है हिस्सा दब गया। ये ब्लॉक माउंटेन का एक बेस्ट एग्जाम्पल है। ऊपर उठे हुए हिस्से को हमने उत्खंड कहा था और नीचे दबे हुए हिस्से को हमने द्रोणिका कहा था। इंग्लिश के अंदर ग्रैबन और ऊपर हिस्से को हम लोग होस्ट कहते हैं। इनके एग्जाम्पल भी है राइन घाटी यूरोप में, वासेज पर्वत, ऐसी ही प्रणालियों के जो हैं उदाहरण हैं। इस टाइप के ऊपर और नीचे उठे हुए हिस्से काफ़ी सारे एग्जाम्पल हैं इसके, ये भी आपको समझ में आया होगा। ठीक है, अगले एग्जाम्पल की ओर जाते हैं। अगला हमारा माउंटेन है वॉल्केनिक माउंटेन, ज्वालामुखी पर्वत। अब नाम से ही पता लग रहा है, देखिएगा हमारी अर्थ है, उस अर्थ के अंदर बहुत सारा मेघना जो है वो बनता रहता है और वो मेघना जो है वो बनता है तो ऐसे गर्मी की तरह उछाल के रूप में या सुनामी की तरह समझिएगा बाहर निकलता है, जिससे हम लोग लावा के नाम से जानते हैं। और जैसे ही ये लावा निकलेगा, बहुत सारा लावा अगर निकलेगा ये इस तरीके से फूट फूट के, तो ये जमता जाएगा जमता जाएगा और धीरे धीरे कठोर होता जाएगा और फाइनली जो है ये एक टाइप का चट्टान बन जाएगा। इसके इसके बारे में ज़्यादा डिटेल से अगली क्लासों में हम पढ़ेंगे ज्वालामुखी वगैरह के बारे में भी। तो ये लावा जमने के कारण जो पर्वत बनेगा उसी को ही हम लोग जो है ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं। कुछ इस टाइप का जो है वो एक विस्फोट होता है और ये कई सालों के बाद में जो है जम जाता है। और हालांकि इसके आसपास का जितना भी बायोडाइवर्सिटी एरिया होता है उसको भी नुकसान होता है, लेकिन बहुत बड़ा पर्वत जो है बन के खड़ा हो जाता है, चट्टान बन के खड़ी हो जाती है। तो ज्वालामुखी पर्वत ज्वालामुखी गतिविधियों के कारण बनते हैं। इसका एग्जाम्पल है अफ्रीका के अंदर माउंट किलिमंजारो और जापान के अंदर जो है फुजियामा। ये माउंट किलिमंजारो है और ये जापान का फुजियामा है। ये ज्वालामुखी पर्वत के ही एग्जाम्पल हैं। अब इंपॉर्टेंस ऑफ माउंटेन्स, इन पर्वतों का महत्व क्या है? देखिएगा, सबसे पहला महत्व था वाटर कलेक्टर, जल संग्राहक। यही जल संग्राहक है, मतलब यहाँ पे बर्फ के रूप में पानी पड़ा है बहुत सारा, और कभी न कभी ग्लेशियर पिघलेंगे तो वो नदियों का रूप बनेंगे, तो यानी कि नदियों का स्रोत भी है, सोर्स ऑफ रिवर्स है। सिंचाई तथा जल विद्युत उत्पादन, अब बहुत सारा अगर पानी इकट्ठा होता है तो यहाँ पे हम बांध बना लेते हैं और फिर बांध बना के हम टरबाइन वगैरह घुमा सकते हैं, तो बिजली, हाइड्रो पावर प्रोडक्शन ये काफ़ी अच्छा है। माउंटेन एग्रीकल्चर, हाँ यहाँ पे वैसे ज़्यादातर खेती तो नहीं होती जैसे कि मैंने अभी कहा, लेकिन हाँ फिर भी यहाँ पे सीढ़ीनुमा खेत बना के जो है हम लोग खेती कर लेते हैं, या जैसे फ्रूट्स की है, सेब हुआ, अखरोट हुआ, बादाम हुआ, नाशपाती हुई, इनकी खेती भी कर ली जाती है, चाय वगैरह की बागान भी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है बायोडाइवर्सिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत टाइप के जीव जंतु है, जैसे शेर हो गया या अलग अलग प्रकार की जड़ी बूटियां होंगी, विभिन्न प्रकार की प्रजातियां जो है इनमें देखने को मिलती है। हालांकि हिमालय की बायोडाइवर्सिटी आजकल हॉट बायोडाइवर्सिटी है या रेड हॉट जोन बन चुकी है। ये खैर गलत बात है, मतलब वो खतरे के अंदर है फिलहाल के लिए, क्योंकि धीरे धीरे हम लोग ही इसको नुकसान पहुंचा रहे हैं, जंगल काट रहे हैं या उसके अंदर इंटरफेयर कर रहे हैं, तो वो जानवर तो इस कहीं ना कहीं तो देखो मूव होंगे ही। अच्छा, ईंधन वगैरह, औषधीय पौधे वगैरह है, गोंद है, चारा है, ये तो मिलता ही है। बहुत सारे टूरिज्म प्लेस भी बने हैं, जैसे हिल स्टेशन में रिवर राफ्टिंग वगैरह होती है, ये आपने हरिद्वार साइड गए होंगे तो बहुत सारे ऐसे गेम भी देखे होंगे। अगला इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है प्लेटू, यानी कि जिसको हम लोग पठार के नाम से पुकारते हैं। अब देखिएगा पहाड़ और पठार में थोड़ा सा मोटा मोटा फर्क बताता हूं क्या होता है मैं आपको। ये पहाड़ है तो ये तो ऊंचा उठा हुआ हिस्सा हुआ, लेकिन जो प्लेटू होता है, पठार होता है, ये ऊपर जमीन से तो उठा होगा लेकिन यहाँ पे बिल्कुल सपाट सा होगा, मेज की तरह होगा, सीधा होगा, कई हजार किलोमीटर तक भी हो सकता है ये, ठीक है। तो आप ये देखिएगा जमीन से तो ऊंचा उठा होगा लेकिन ऊपर जो है बिल्कुल ये मेज की तरह फ्लैट होता है, इसी को ही हम लोग पठार के नाम से पुकारते हैं या प्लेटू के नाम से पुकारते हैं। इस तरीके के ये हवाओं की वजह से जो है इनके अंदर दरारें पड़ जाती हैं, ठीक है। अब ये भी नए और पुराने हो सकते हैं, जैसे नया पहाड़ है, पुराना पहाड़, ऐसे ही हो सकते हैं ये। इसका एग्जाम्पल भारत में दक्कन का पठार है, ये बहुत पुराना पठार है, ठीक है। दक्कन वाला जो है वो आज का नहीं है, बहुत पुराना है। और युगांडा के अंदर भी है, युगांडा का हुआ या केन्या के अंदर तंजानिया हुआ, पूर्वी अफ्रीका का पठार हुआ, ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी पठार हुआ, ये सारे के सारे जो हैं ये पुराने पठारों के अंदर आते हैं। लेकिन एक नया पठार, ये दक्कन का पठार है हमारे इंडिया के अंदर ही। तिब्बत पठार दुनिया का सबसे ऊंचा पठार है, इसको पामीर का पठार भी कहते हैं, इसे दुनिया की छत भी कहा जाता है। चार हज़ार से छः हज़ार मीटर है ये दुनिया का जो है हाईएस्ट प्लेटू कह सकते हैं आप लोग, सबसे ऊंचा पठार इसका नाम जो है वो पुकारा जाता है। तो ये आप याद कर लीजिएगा, तिब्बत का पठार एक नया पठार है, हिमालय वगैरह से ही ये बना हुआ है। पुराने पठारों में भारत का दक्कन का पठार है। पठार होता क्या है, जमीन से ऊंचा उठा हुआ हिस्सा होता है लेकिन ऊपर से फ्लैट होता है, और जो पहाड़ होता है वो ऊपर से थोड़ा इरेगुलर की शेप का या ऊंचा नीचा होता है या तीखा तीखा टाइप से होता है। पठारों का इंपॉर्टेंस क्या होती है, तो खनिजों की प्रचुर मात्रा होती है इनके अंदर। बहुत सारे खनिज, जैसे अफ्रीका के पठार में सोने और हीरे के लिए प्रसिद्ध है। भारत का जो छोटा नागपुर का पठार है इसमें कोयले और मैग्नीज के भंडार है। झरने वगैरह भी बन जाते हैं यहाँ पे, जैसे भारत में छोटा नागपुर का पठार है वहाँ पे हुंद्रू जलप्रपात है। कर्नाटक में जो है वो जोग जलप्रपात है, हुंड्रू जो है वो छोटा नागपुर का हो गया, कर्नाटक में जोग जलप्रपात है। एक धुआंधार जलप्रपात है। धुआंधार जलप्रपात कहाँ पड़ता है इंडिया में, कमेंट में बताइएगा आप लोग। काली मिट्टी यहाँ पे बहुत है, जैसे दक्कन का पठार वाला इलाका हुआ तो मध्य प्रदेश गुजरात वाला इलाका, यहाँ पे काली मिट्टी की प्रचुर मात्रा, मात्रा जो है होती है। तो ये इनकी इंपॉर्टेंस होती है पठारों की। तीसरा और लास्ट पार्ट है हमारा प्लेन्स, यानी कि मैदान क्या होते हैं। अब तीसरा जो पार्ट बच गया हमारा तो मैदान ही होगा। अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही क्या बताया था, एक ऊंचा उठा हिस्सा होगा पहाड़ है, फिर थोड़ा ऊंचा और ऊपर से फ्लैट है वो आपका पठार हो गया, और अब तीसरा बच गया वो मैदान ही होगा हमारा।
तो मैदान समतल भूमि के बड़े हिस्से होते हैं। ये जनरली 200 मीटर से ऊपर के नहीं होते, समुद्र तल से 200 मीटर के ऊपर नहीं होते हैं ये। और ये बेसिकली थोड़े बहुत ही रोलिंग वगैरह होते हैं, थोड़े बहुत उबड़ खाबड़ भी हो सकते हैं। अधिकांश मैदान नदियों और उनकी सहायक नदियों द्वारा ही बनते हैं, मतलब नदियों द्वारा ही मैदान बनाए जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल से ये पहाड़ है, पहाड़ से कोई नदियां आई है, बही है, तो ये इसके नीचे थोड़ा सी ये इरेगुलर शेप से गड्ढे से गड्ढे हो जाते हैं पत्थरों वगैरह की वजह से ही, या पानी के वजह से मिट्टी का कटाव होता है। फिर हवा चली और बहुत तेज हवाएं चली तो फिर पत्थर के टुकड़े आए, तो ये पत्थर के टुकड़े इन गड्ढों के अंदर भरते जाएंगे, भरते जाएंगे, भरते जाएंगे और एट फाइनली क्या होगा, ये प्लेन मैदान हो जाएगा। अब ये पहला प्लेन जो मैदान है ये किसके लिए इंपॉर्टेंट होता है? यहाँ पे एक तो नदियाँ हैं तो मतलब पानी की कमी नहीं है, अच्छा नदियाँ हैं तो यहाँ पे पेड़ पौधे भी हो सकते हैं, फसल भी अच्छी हो सकती है। इसी वजह से जो है इंसान की रहने की सबसे अच्छी जगह यही है। तो दुनिया में ज़्यादातर लोग रहते जो हैं वो इन्हीं मैदानी क्षेत्रों में ही रहते हैं। ये दुनिया के बहुत ही ज़्यादा आबादी वाले क्षेत्र यही होते हैं। और some of the largest plain made by rivers and found in Asia and North America, नदियों द्वारा बनाए गए कुछ बड़े मैदान एशिया और उत्तरी अमेरिका के अंदर पाए जाते हैं। एशिया में जो हमारे भारत के अंदर से गंगा का मैदान है बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रह्मपुत्र नदी का मैदान है, और चीन में यांगजी नदी जो है इससे निर्मित मैदान है। तो ये था हमारा चैप्टर नंबर सिक्स। आशा करता हूँ आपको चीज़ें समझ आई होगी, ठीक है, इंपॉर्टेंट भी लगा होगा और आसान भी लगा होगा। चलिए अब इसकी बारी है एमसीक्यू करने की। हमारी पहला क्वेश्चन है, which is the oldest mountain range in world. पूरी दुनिया में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो बताइए कमेंट सेक्शन में भाई आप लोग। हाँ बिल्कुल बताइएगा। सभी को मेरी तरफ से राधे राधे, राधे राधे मेरे प्यारे बच्चों। अरावली है, यूराल है, रॉकी है या अल्पेशियंस है? हाँ बिल्कुल सही जवाब है आपका, अरावली पर्वत जो है इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। The various terrestrial forms of earth, Hindi में पढ़ते हैं पृथ्वी के विभिन्न स्थलीय रूप, उदाहरण के लिए किन प्रक्रियाओं का परिणाम स्वरूप पर्वत, घाटी, पठार और मैदान का निर्माण हुआ है। मतलब कहने का ये है, सवाल हमसे ये पूछ रहा है जो हमारी अर्थ है इसके ऊपर ये फॉर्मेशन जो हुई है पहाड़ों की, वैली की, पठारों की या मैदान की, किस वजह से हुई है? ड्यू टू इंटरनल प्रोसेस हुई है या एक्सटर्नल हुई है, या इंटरनल या एक्सटर्नल दोनों की वजह से हुई है, या इनमें से कोई नहीं हुई है? बताइएगा आप कमेंट में लिख के। बिल्कुल सी ऑप्शन सही रहेगा, इंटरनल और एक्सटर्नल इन दोनों की ही वजह से हुई है। सी ऑप्शन आंतरिक और बाह्य प्रक्रिया इन दोनों के कारण ही हुई है। अगला सवाल UPSC पैटर्न का है ये, which of the following statement is are true. कौन सी इनमें स्टेटमेंट है जो बिल्कुल ठीक है? जैसे पहली statement, the wear and tear of earth surface called erosion. हमारी जो अर्थ है वो बनने का कारण जो है आ, मतलब टूटने फूटने से बनी है क्या? बिल्कुल हमारी अर्थ इसी से ही बनी है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये, क्योंकि अपरदन, मृदा अपरदन की वजह से मैंने आपको बताया, इस वजह से ही अर्थ का सरफेस बन के तैयार हुआ है। दूसरा, the process of creation of new surface of earth is called deposition. पृथ्वी की नई सतह का निर्माण होना वो निक्षेपण कहलाता है। बिल्कुल ये बात भी ठीक है, मैंने कहा ना पहले टूटा फिर और छोटा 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 होता है और एक नई सतह बन चुकी है, बड़े पत्थरों से छोटे छोटे मिट्टी बन गई है, मिट्टी के कण बन गए हैं, तो ये ए भी ठीक है।
और बी भी ठीक है, यानी कि बोथ वन और टू दोनों ही ठीक है, सी ऑप्शन सही रहेगा। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. पहला है कि जिन पहाड़ों में हमेशा जमी हुई नदियां होती है उन्हें हिमानी कहा जाता है। बिल्कुल ठीक बात है, अभी पढ़ा आपने, ग्लेशियर ही कहा जाता है उन्हें कि जहां पे हमेशा बर्फ ही जमी रहती है या बर्फ की बहती नदी भी कह सकते हैं इन्हें। The arrangement of mountain in a line order is called a series. एक पहाड़ों की एक पंक्ति को हम लोग पर्वत श्रृंखला भी कहते हैं। हाँ ये बात भी ठीक है, तो ए भी ठीक है, बी भी ठीक है, यानी कि बोथ वन एंड टू दोनों ही ठीक है इसके। Mountain whose surface is rugged and peak, जो पहाड़ होता है उसकी सतह उबड़ खाबड़ होती है या शंक्वाकार होती है, उस पहाड़ को क्या कहते हैं? तो एक वलित पर्वत है, एक हमारा जो भ्रंश पर्वत ब्लॉक माउंटेन था, एक वल्कनिक माउंटेन था, इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा हमारा वॉल्केनिक माउंटेन है ये तो वॉल्केनो यानी कि जो हमारी ज्वालामुखी पर्वत ज्वालामुखी से निकला, इसका तो ये जो शेप है ये बिल्कुल तीखी होगी, इधर से जो है ये इस तरीके से फैला होगा। और दूसरा ब्लॉक माउंटेन है, ये तो ऐसे ऐसे ब्लॉक से ब्लॉक बने होंगे इसके अंदर। हाँ इनकी थोड़ी बहुत उबड़ खाबड़ सतह है, वो कौन सा है? वलित फोल्डेड माउंटेन होता है, वो जैसे हिमालय इसका एग्जाम्पल है। ए ऑप्शन सही रहेगा इसका हमारा। Monachil mountain is located, Monachil पर्वत कहाँ पे है भाई? ये आपका आ, जो है वो प्रशांत महासागर के अंदर स्थित है, पैसिफिक ओशन के अंदर है। इसकी ऊंचाई बताइएगा, मैंने अभी आपको बताई थी, अगर आपको याद है तो कमेंट में बताइएगा। Consider the following statement is related to मैदान। मैदान से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट है इसमें? ज़्यादातर मुख्य नदियां और उनकी सहायक नदियां मैदान बनाती है, बिल्कुल सही बात है, ये नदियों के कारण ही तो मैदान बनते हैं। Plains are the most populated part of the world, दुनिया भर में सबसे ज़्यादा आबादी मैदानों में ही रहती है, ये भी ठीक है। तो इसका आंसर भी बोथ ए और बी ही ठीक है। इसी के साथ ये चैप्टर खत्म होता है। आशा करता हूँ चीज़ें समझ आई होंगी आपको। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरे साथ बने। कल फिर हाजिर होऊंगा कुछ लेटेस्ट अपडेट के साथ में। आज कुछ टेक्निकल इशू के कारण ये क्लास लेट करनी पड़ी, कल सुबह ग्यारह बजे ही क्लास होगी, ठीक है। तो चलिएगा, शेयर कर दीजिएगा प्लीज़, आपसे इतना ही रिक्वेस्ट है, मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। पीडीएफ लेने के लिए telegram channel Sunil star sir या StarEducationbySunilSir या कैसे भी सर्च कर सकते हैं। यही मेरा फेसबुक पेज है सुनील स्टार सर, आप उससे भी सर्च कर लीजिएगा। धन्यवाद। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना और दूसरों को भी हंसने की वजह देना।